कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थी, जैसा कि सभी जानते हैं कि मैं आपकी त्रैमासिक परीक्षा की पूर्ण तैयारी करवा रही हूँ। जैसा कि बार बार कमेंट आ रहे थे त्रैमासिक परीक्षा की तैयारी करवाओ, इसीलिए मैं आपकी त्रैमासिक परीक्षा की तैयारी करवा रही हूँ ताकि आप त्रैमासिक परीक्षा में अच्छे अंक से स्कोर कर सकें। तो चलिए पहले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। तो देख चलिए तो पहला प्रश्न देखते हैं, सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसका क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं, सोलह भागे दो बराबर दो इंटू, ये आपका बॉक्स में क्वेश्चन मार्क का चिन्ह दिया है। खाली बॉक्स में संख्या होगी तो इस बॉक्स में कौन सी संख्या आएगी, इसका आंसर कौन सा रहेगा, तो इसका आंसर रहेगा चार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं कि दी गई आकृति में छायांकित भाग निम्न के रूप में होगा, कौन से रूप में होगा, इसका आंसर है दो बटा पाँच। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन है, किन्हीं दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल, दो परिमेय संख्याओं का जो गुणनफल होगा वो होगा आपका सदैव एक परिमेय संख्या होती है। ठीक है, सदैव एक परिमेय संख्या होती है। चलिए इसके बाद में है चौथा प्रश्न, जीरो पॉइंट पच्चीस और जीरो पॉइंट चार का गुणनफल होगा। गुणनफल का मतलब होगा यदि आप इनका गुणा करेंगे ना तो गुणा करके आपका आंसर निकल कर आएगा जीरो पॉइंट एक। ठीक है, सात नंबर का एकदम राइट ऑप्शन है। यदि एक दर्जन पेन का मूल्य साठ रुपये है तो एक पेन का मूल्य होगा, एक दर्जन पेन का मूल्य कितना दिया है, साठ रुपये दिए, तो एक पेन का मूल्य कितना होगा। ठीक है, एक दर्जन में कितना होते हैं, देखिए एक दर्जन केले, एक दर्जन केले कितने हैं, कितने केले होते हैं एक दर्जन में, एक दर्जन में होते हैं बारह केले। ठीक है, तो इसी तरह से एक दर्जन क्या है, पेन है, एक दर्जन पेन है, इनकी कीमत दी है आपकी साठ रुपये। ठीक है, तो हमें एक पेन की कीमत निकालनी है, तो एक पेन की कीमत कैसे निकालेंगे हम, तो एक पेन की कीमत निकालेंगे हम, देखिए साठ है पूरा, एक दर्जन केले में कितने, एक दर्जन में कितने होते हैं मूल्य, बारह, तो बारह पंजे साठ, तो एक पेन की कीमत हमारी निकलाई पाँच रुपये। तो ये सही है या गलत है, हम मिलान करेंगे, कैसे मिलान करेंगे, देखिए एक दर्जन पेन कितने हैं, बारह है, एक पेन कितना है आपका पाँच रुपये का है। चलिए पाँच दून दस, पाँच एकम पाँच, पाँच ने एक छः, ठीक है, सही ऑप्शन। तो इसका आंसर कौन सा रहेगा हमारा, ये वाला एकदम राइट। चलिए इसके बाद में हमारा बत्तीस की घात एक बटा पाँच का मान है, जो ये बत्तीस है ये आपका छः पाँच बार है। देखिए हम दो के पाँच बार लिखेंगे, दो इंटू दो इंटू दो इंटू एक दो तीन चार और ये होगा पाँच। चले दो दून चार, चार दूने आठ, आठ दून सोलह, सोलह दूने बत्तीस। तो इसको हम इस तरह से लिखते हैं, दो की घात पाँच इंटू एक बटे पाँच है, तो पाँच से पाँच कैंसिल, आंसर कौन सा रहेगा दो। ठीक है, तो इसका आंसर कौन सा है, बा नंबर वाला। चलिए तो हमने सही विकल्प कंप्लीट कर लिए। किसी भी प्रकार का कोई से प्रश्न में डाउट और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चार बटा तीन में दो बटा तीन को घटाने पर डेस प्राप्त होगा। चार बटे तीन में से घटाना है, क्या है चार बटे तीन में से। चलिए चार बटे तीन में से क्या घटा रहे हैं, दो बटे तीन। अब इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए आप, तीन रहेगा, चार माइनस दो कर दीजिए, चार में से दो जाएंगे दो बटा तीन आएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या रहेगा हमारा दो बटा तीन। तो इसमें आएगा आपका दो बटे में तीन। ठीक है, चलिए इसके बाद में एक घन में डे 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 शीर्ष होते हैं, एक घन में शीर्ष होते हैं आपके आठ। चलिए तीसरा प्रश्न है, अड़तालीस भागित पाँच में शेषफल का मान। आप शेषफल इसका निकालेंगे ना, ये भाग करेंगे इसका, तीन आंसर आएगा इसके शेषफल का। बहुपद पी एक्स बराबर चार एक्स माइनस तीन का शून्यक डे डे डैश है, इसका शून्यक निकालना हमें, किसका चार एक्स माइनस तीन, शून्यक निकालेंगे बराबर जीरो रखेंगे। ठीक है, अब देखिए इधर एक्स ही रहेगा, ये प्लस का हो जाएगा और ये क्या आ जाएगा बटा में। ठीक है, तो इसका शून्य क्या निकलेगा हमारा चार बटे तीन। ठीक है, इसके बाद में पांचों प्रश्न, माइनस पाँच माइनस और ब्रैकेट के अंदर माइनस आठ है, माइनस तीन इक्वल जीरो है। देखिए अब पाँच और तीन के आप जोड़ लीजिए, पाँच और तीन कितने होंगे आठ, माइनस के आठ, और ये माइनस का आठ है, यहाँ माइनस का है तो प्लस का आठ हो जाएगा, इक्वल क्या बनेगा जीरो। इसका आंसर क्या आएगा हमारा जीरो। ठीक है, पाँच हज़ार आठ सौ बहत्तर में संख्या आठ का स्थानीय मान है, स्थानीय मान बनेगा आपका। ठीक है, इसका स्थानीय मान हमें नहीं पता है, मैं आपको अगले वाले वीडियो में बता दूंगी, तो आप स्क्रीनशॉट लो और अच्छे से इसको कंप्लीट करें। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं।